धाई अजार किलोमेटर परते घंटा वाले फाइटर जेट को जमीन पर बने दो किलोमेटर लंबे रन्वे पर उतारना तो बढ़ा ही असान काम है लेकिन ये जहाज के 200 मेटर के केरियर पर कैसे लेंड करता है और उडान कैसे बरता है देखिए दोस्तों काफी सीच्वेशन में तेजी से आता लडाकुमान जब ठीक से काम नहीं करता है तो 2000 करोड का ये विमान पानी में भी गिर जाता है पहले के निवी के जहाज आज के एडवांस एरकराफ्ट केरियर से अलग होते थे इन जहाज का अगला इससा उठावा होता था जिससे लडाकुमान असानी से उड़ान भर सकते थे लेकिन अब फाइटर जेट इतने अडवांस हो गए जो कम टाइम में तेजी स्पेड पकड़कर असानी से उड़ान भर लेते हैं लेकिन इनको रोकना उतना ही मुश्किल है इसलिए लडाकुमान जब 300 किलोमेटर प्रते घंटा से लेंड करता है तो उसे अरेस्टेड वायर में फसा कर रोका जाता है इस दोरान पाइलेट जहाज की स्पेड को कम नहीं करता क्योंकि अगर हुक जहाज में ना फसे तो विवान दुबारा टेक ओफ कर जाता है वीडियो पसंद नहीं चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें